दीदी और हमका मैसेज आया है उसमें व्हाट्सएप पे।
हाँ जी, हो गया बेटा जी रीड। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। What do you mean by directing? Directing का मतलब होता है टू गिव डायरेक्शंस। तो what do you mean by directing? Directing means to give directions. Directions देने को हम लोग DIRECTING का नाम देते हैं। DIRECTING का मतलब होता है डायरेक्शंस देना। अब इसके टोटल कितने एलिमेंट्स होते हैं? चार। इसके बारे में आर्या हमने पिछली क्लास में पढ़ लिया था। चार एलिमेंट्स आर्या कौन कौन से होते हैं? सबसे पहला याद है, चार एलिमेंट्स पढ़े थे हमने पिछली क्लास में। सबसे पहला एलिमेंट कौन सा था?
SUPERVISION.
SUPERVISION. दूसरा एलिमेंट कौन सा था? लीडरशिप। तीसरा एलिमेंट कौन सा था? मोटिवेशन। और चौथा एलिमेंट कौन सा था? कम्युनिकेशन। ठीक है जी, चारों में क्या फर्क है? What is the difference between supervision, leadership, motivation and communication? ये DIRECTING के चार एलिमेंट्स होते हैं। These are the four elements of directing: supervision, leadership, motivation and communication. क्या फर्क होता है? SUPERVISION का मतलब होता है जब कोई सुपीरियर अपने सबॉर्डिनेट को सुपरवाइज करता है। What do you mean by supervision? जब कोई सुपीरियर अपने सबॉर्डिनेट को चेक करता है, that is called as supervision. What is leadership? जब हम अपने बिहेव, जब आप किसी को अपने बिहेवियर से इन्फ्लुएंस करते हो तो that is called as leadership. What is motivation? जब आप किसी को अपने वर्ड्स से इन्फ्लुएंस करते हो that is called as motivation. And what is communication? Communication का मतलब होता है exchange of ideas, thoughts, beliefs etcetera is called as communication. तो अगर हमें DIRECTING करनी है, अगर हम किसी को डायरेक्शंस देना चाहते हैं, तो हमें इन्हें चार एलिमेंट्स का पालन करना पड़ता है, that is supervision, leadership, motivation and communication. एक एक करके हम चारों को गो थ्रू करते हैं। सबसे पहला आता है बेटा जी, that is SUPERVISION. सबसे पहला आता है SUPERVISION. SUPERVISION जो है वो अपने आप दो वर्ड से मिलकर बना है, एक है सुपर, एक है विजन। क्या मतलब है इसका? सुपर का मतलब है सीनियर और विजन का मतलब है टू चेक। तो what do you mean by super? Super means senior and vision means to check, to check the performance. What do you mean by supervision? जब सीनियर आपकी परफॉर्मेंस को चेक करता है तो that is called as supervision. तो what is supervision? When seniors check the performance of a subordinate, that is called as supervision. अब आप एक आंसर दो, क्या फायदे हैं इसके, क्या Advantages हैं या क्या functions हैं? मतलब ऐसा क्यों, मतलब सीनियर को परफॉर्मेंस चेक क्यों करनी होती है सबॉर्डिनेट के, इसके क्या क्या फायदे हैं? हाँ जी औरम।
आपसे शुरू।
दीदी ताकि ये पता कर सके कि जो वो वर्कर काम कर रहा है वो हमारी जो पॉलिसीज है उसके अकॉर्डिंग है या नहीं है। अगर वो हमारे अकॉर्डिंग नहीं है तो हम करेक्टिव मेजर्स ले सकते हैं।
वेरी गुड, एग्जैक्टली हमें उसके वर्क को सुपरवाइज करना चाहिए। आपने सारी बातें बिल्कुल सही बोली हैं। हमें उसके वर्क को कंटिन्यूअसली चेक करना चाहिए। चेक करने का सबसे बड़ा कारण ये होता है कि वो हमारे अकॉर्डिंग, इन्होंने जैसा बोला कि काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, अगर वो हमारे अकॉर्डिंग काम नहीं कर रहा है तो हम उसकी परफॉर्मेंस को और ज्यादा, अ, मतलब उसके काम को या उसको और सिखा सकते हैं, या उसको उसके जो उसने गलत किया है वो उसको बता सकते हैं। इसलिए हम काम को चेक करते हैं। और कोई रीजन, और क्या काम करता है एक सुपरवाइजर? आपने एक चैप्टर में,
दीदी रिसोर्सेज वेस्ट तो नहीं हो रही हैं।
अ, थोड़ा सा लाउड,
दीदी रिसोर्सेज वेस्ट तो नहीं हो रही हैं।
वेरी गुड, रिसोर्सेज वेस्ट तो नहीं हो रहे हैं, एग्जैक्टली ये तो सबसे मेन बात है कि ऑर्गेनाइजेशन, ये मैंने एक ट्रायंगल सा बनाया है, कुछ याद है आ रहा है, ये पढ़ा था कहीं पर?
Top level, middle level,
Three levels of management.
Hmm, three levels of management, this is top level, this is middle level and this is operational level, है ना। और उस दिन हमने ये भी पढ़ा था कि जो ये supervision है वो कौन करता है, सीनियर, मतलब सुपरवाइजर। तो जो सुपरवाइजर होता है वो ऑपरेशनल लेवल पर रहता है, यहाँ पर होता है सुपरवाइजर। तो सबसे ऊपर होता है टॉप लेवल, उसके नीचे होता है मिडल लेवल, उसके नीचे होता है ऑपरेशनल लेवल। और जो सुपरवाइजर होता है वो ऑपरेशनल लेवल पर रहता है, मतलब कि सबसे नीचे। अब इसके क्या-क्या फंक्शन है, एक सुपरवाइजर के क्या-क्या फंक्शन है? सबसे पहला फंक्शन है ये है बेटा जी कि वो लिंक है। किसके बीच में लिंक है? He is a link between, link between management and workers. मतलब सबसे ऊपर टॉप लेवल होता है, उसके नीचे मिडल लेवल होता है, उसके नीचे ऑपरेशनल लेवल होता है, और ऑपरेशनल लेवल के नीचे कौन होते हैं? वर्कर्स। सबसे नीचे वर्कर्स होते हैं। तो सबसे ऊपर टॉप लेवल, उसके नीचे मिडल लेवल, उसके नीचे ऑपरेशनल लेवल और सबसे नीचे होते हैं वर्कर्स। तो सुपरवाइजर बेसिकली क्या करता है, यानी कि सुपरवाइजर जो होता है कार्तिक, वो एक लिंक की तरह काम करता है बिटवीन मैनेजमेंट एंड वर्कर। ऐसा क्यों? क्योंकि इसके ऊपर आप ध्यान से देखो, इसके ऊपर है टॉप और मिडल, यानी कि management, top level middle level, और इसके नीचे कौन है? वर्कर्स। तो सुपरवाइजर का काम क्या है? सुपरवाइजर का काम ये है कि मैनेजमेंट से ऑर्डर लेकर वर्कर्स को देने हैं, जो भी मैनेजमेंट ऑर्डर्स दे रहे हैं वो वर्कर तक पहुँचाने का काम करता है, और जो भी वर्कर के सजेशंस है वो आर्या किस तक पहुँचाने का काम करता है? मैनेजमेंट तक।
क्लियर है? तो it is a link between management and workers. ये सुपरवाइजर का सबसे मेन काम होता है कि मैनेजमेंट से ऑर्डर लो, वर्कर को दो, वर्कर के सजेशन लो, मैनेजमेंट को दो। This is the most important work between management and worker. Supervisor यही रोल प्ले करता है कि मैनेजमेंट के ऑर्डर्स लेके वर्कर्स को देना, वर्कर्स के सजेशंस लेके मैनेजमेंट को देना। दूसरा काम आता है, मैं आपको एक बहुत छोटे से वर्ड पे समझाती हूँ। जो सुपरवाइजर होता है वो वर्कर के पास होता है। सबसे पास कौन होता है सुपरवाइजर के? सबसे पास कौन होता है? वर्कर, सबसे पास। तो ये वर्कर के लिए बहुत सारी चीजें करता है, मतलब ये सब कुछ वर्कर के लिए ही करता है। जैसे मैं कुछ स्पेस ले लेके लिखती हूँ, ये वर्कर के कॉन्फ्लिक्ट सॉल्व करवाता है, है ना। अगर किसी दो वर्कर में लड़ाई हो जाए तो वो लड़ाई सॉल्व करवाने का काम इसका है, क्योंकि सारी वर्कर की जो देख रेख है वो सुपरवाइजर के हाथ में ही है। वर्कर को ट्रेनिंग देना अगेन वेरी इंपॉर्टेंट काम। इसके बाद वर्कर को मोटिवेट करना, उसके मोरल को हमेशा अप करना। नंबर फाइव, वर्कर के ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज। ये भी आप में से किसी ने भी अभी बोला था कि वो यही चेक करेगा कि वो हमारे अकॉर्डिंग काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, रिसोर्सेज बिल्कुल भी वेस्ट नहीं कर रहा है। और last and the very important thing is कि जो एक सुपरवाइजर होता है वो वर्कर के लिए ही act as a friend, philosopher and guide. He act as friend, philosopher and guide. अब मैं सारी चीजों को एक बार आपको समझाती हूँ। क्या पढ़ा हमने? DIRECTING के आर्य कितने एलिमेंट्स होते हैं? चार, supervision, मोटिवेशन, लीडरशिप, कम्युनिकेशन। सबसे पहले हमने क्लास शुरू करी है supervision से। तो what do you mean by supervision? Super का मतलब होता है सीनियर, विजन का मतलब होता है जो आपके काम को चेक करे। तो supervision मतलब जब सीनियर आपके काम को चेक करता है। ये जो सुपरवाइजर होता है ये क्या-क्या काम करता है? सबसे बड़ी चीज ये है कि ये जो सुपरवाइजर होता है वो ऑपरेशनल लेवल पर रहता है, तो ये लिंक की तरह काम करता है बिटवीन मैनेजमेंट एंड वर्कर। तो मैनेजमेंट के ऑर्डर्स लेके ये वर्कर को देता है और वर्कर के सजेशंस लेकर ये मैनेजमेंट को देता है। पहला काम। दूसरा काम, अगर वर्कर्स के बीच में कोई कॉन्फ्लिक्ट्स हो जाते हैं तो ये उस कॉन्फ्लिक्ट्स, बेटा जी देखो आपको एक बात बताती हूँ, लड़ाई हमेशा किसी ना किसी कम्युनिकेशन गैप से होती है कि कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई इसलिए लड़ाई हो गई, तो ये उस कम्युनिकेशन गैप को भी सॉल्व करके यूनिटी मेंटेन करने के लिए काम करता है कि सब में एकजुट यूनिटी रहनी चाहिए। नंबर थ्री इज वर्कर को ट्रेनिंग देने का काम, अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, वर्कर की स्किल्स इंप्रूव करने का काम जिससे कि उसकी जॉब परफॉर्मेंस इनहेंस हो।
वो और अच्छे से काम करे, ये देखने का काम भी सुपरवाइजर का ही होता है। वर्कर्स को मोटिवेट करना, मतलब उनके मोराल को हमेशा हाई रखना। जितना वो मोटिवेट रहेंगे उतना एब्सेंटिज्म कम हो जाएगा और प्लस उतनी ही स्टेबिलिटी रहेगी। याद है फ्योल का एक प्रिंसिपल था, क्या प्रिंसिपल था, कुछ याद आया स्टेबिलिटी वर्ड से? अ, क्या प्रिंसिपल पढ़ा था हमने? फ्योल का एक प्रिंसिपल पढ़ा था, बी क्विक, थोड़ा सा लाउड। क्या पढ़ा था अनिकेत सार्थक, कुछ याद है? एक फ्योल का प्रिंसिपल था कार्तिक, स्टेबिलिटी से related.
Stability of personnel.
Stability of personnel.
Exactly. और अनिकेत, जैसा आपने मुझे टेक्स्ट में डाला कि मोटिवेट अपने आप में एक एलिमेंट है, एग्जैक्टली। देखिए सुपरवाइजर, देखो मोटिवेटर तो मोटिवेट करता ही है, उससे बेस्ट तो कोई मोटिवेट कर ही नहीं सकता, लेकिन सुपरवाइजर भी वर्कर्स को मोटिवेट करने का काम करता है, उनके मोराल को हाई रखने का काम करता है, जिससे कि वो कम छुट्टी मारे और स्टेबिलिटी रहे उनके काम में, बेसिकली कि वो जल्दी से मतलब छोड़ने की तरफ ना जाए, मतलब वेकेंट पोस्ट जल्दी जल्दी ना हो। नेक्स्ट आता है that is optimum utilization of resources. इसका मतलब होता है to reduce the wastage of resources. इसके लिए भी, इस, इस वजह के लिए भी वो काम करता है। कौन काम करता है? जो मैंने अभी आपको बताया कि वेस्टेज कम हो जाते सुपरवाइजर। तो सुपरवाइजर इसके लिए भी काम करता है कि रिसोर्सेज की वेस्टेज कम से कम हो, ये नहीं कि ज्यादा से ज्यादा हो, कम से कम वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज की। अगला आता है ही act as a friend, philosopher and guide. जो सुपरवाइजर होता है वो वर्कर के लिए एक फ्रेंड भी है, एक फिलोसफर भी है, एक गाइड भी है। अब आप मुझे इन तीनों वर्ड्स में फर्क बताओ, क्या फर्क होता है फ्रेंड, फिलोसफर और गाइड की परिभाषा में, सोच के बताना। फ्रेंड कौन होता है? हम्म, दीजिए आंसर दीजिए, किसको आप अपना फ्रेंड कहते हो?
दीदी
हम्म, बोलो बोलो आर्या बोलो।
जो मोटिवेट रखे और थोड़ा फ्रैंक वे में बात करे।
फ्रेंड मोटिवेट नहीं करते कभी, मुझे तो लगता है फ्रेंड उल्टा, अ, गलत रास्ते पे ज्यादा ले जाते हैं।
नहीं नहीं,
नहीं, नहीं, नहीं, हमारे ऐसे फ्रेंड नहीं है दीदी, है नहीं फ्रेंड की एक छोटी, हमारे सब अच्छे हैं, अच्छे ही होने चाहिए।
हमारे फ्रेंड्स अच्छे हैं।
हमारे बेटा जी फ्रेंड की परिभाषा कभी भी ये नहीं होती कि वो हमें मोटिवेट करे। आप किसी को अपना फ्रेंड क्यों बनाते हो? क्योंकि वो अच्छा मोटिवेट करता है। आप किसे अपना फ्रेंड बनाओगे? किसको आप कहोगे कि ये मेरा फ्रेंड है?
एज अ सुपरवाइजर, मैं सुपरवाइजर हूँ, है ना, तो मुझे आपके साथ एक फ्रेंडली रिलेशन रखना चाहिए। इस बात का क्या मतलब है कि मुझे आपको मोटिवेट करना चाहिए। अगर मुझे आपको मोटिवेट करना चाहिए फिर तो मैं मोटिवेटर हो गई ना। सुपर फ्रेंड कैसे होंगी? फ्रेंड वो होता है बेटा जी जिसके साथ हम अपनी फीलिंग्स शेयर कर सकते हैं। अब ट्रू है आर्यफ? ऐसा ही है?
हाँ जी दीदी।
हम्म, ऐसा ही होता है। जिसके साथ हम अपनी फीलिंग्स शेयर कर सकते हैं वो हमारा फ्रेंड कहलाता है। फिलोसफर वो होता है जो हमें राइट और रॉन्ग के बीच में डिफरेंस बताता है कि क्या चीज सही है और क्या चीज गलत है, वो होता है फिलोसफर। और गाइड वो होता है जो हमें इंस्ट्रक्शंस देता है। मैंने आपको कहा था ना कि पूरा चैप्टर हम, हम आपके और मेरे रिलेशन पर निर्धारित है। तो व्हाट इज supervision? Supervision क्या है? मैं आपके काम को चेक करती हूँ, तो मैं भी तो सुपरवाइजर ही हूँ। तो बीइंग अ सुपरवाइजर मेरे को क्या क्या करना है? बीइंग अ सुपरवाइजर एक तो मुझे मैनेजमेंट और वर्कर के बीच में लिंक बनाना है। अगर आप लोगों में कभी कोई लड़ाई हो जाती है ट्यूशन में, ट्यूशन के बाहर, तो हम उसको भी सॉल्व करते हैं, क्योंकि अगर बेटा जी यूनिटी रहेगी तो एक पॉजिटिव एनवायरमेंट रहेगा, है ना, मजा आएगा पढ़ने में। अब एक बच्चा एक से बात नहीं कर रहा, दूसरा दूसरे से नहीं कर रहा, तो उससे नेगेटिविटी पैदा होती है। तो इसलिए लड़ाई सॉल्व करवाना, वर्कर को ट्रेनिंग देना जिससे कि उसकी स्किल्स इंप्रूव हो, उसे हमेशा मोटिवेट रखना जिससे वो छुट्टी कम मांगे, स्टेबल रहे, रिसोर्सेज की वेस्टेज ना करे, और मुझे उसके लिए फ्रेंड, फिलोसफर और गाइड की तरह भी काम करना है। मतलब मुझे आपके साथ फ्रेंडली रिलेशन भी रखना है पर स्ट्रिक्ट भी रखना है, दोनों। फ्रेंडली इसलिए कि आप कोई दिक्कत आए मुझे बता पाओ कि दीदी मुझे ये दिक्कत है। मुझे आपके जरा एक फिलोसफर की तरह भी काम करना है कि बेटा जी ये चीज सही है, ये गलत है, ये गलत रास्ता है, ये सही रास्ता है, और इंस्ट्रक्शंस तो मुझे आपको देने ही है। तो एक सुपरवाइजर फ्रेंड भी होता है, फिलोसफर भी होता है, गाइड भी होता है, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज का भी उसको ध्यान रखना है, वर्कर को मोटिवेट भी करना है, वर्कर को ट्रेनिंग भी देनी है, लड़ाइयाँ भी सॉल्व करवानी है, और मैनेजमेंट और वर्कर के बीच में लिंक का भी काम करना है। इसी को बोलते हैं supervision. And what is supervision? Supervision is done by supervisor. पहले तो आप ये समझो supervision करता कौन है? It is done by supervisor. और सुपरवाइजर कौन से लेवल पर रहता है? सुपरवाइजर कौन से लेवल पर रहता है? Operational level. Supervisor operational level पर रहता है, ठीक है जी। और व्हाट इज supervision? Supervision का मतलब होता है व्हेन सीनियर चेक्स योर।
आर्या सुपर है?
हाँ जी दीदी।
आर्या SUPERVISION क्लियर है?
हाँ जी क्लियर है दीदी।
अनिकेत SUPERVISION क्लियर है?
हाँ जी दीदी।
कार्तिक,
हाँ दीदी।
किसी को कोई डाउट? एक बार और रिकैप लेंगे, ठीक है जी। तो व्हाट इज DIRECTING? अभी आपको बोलना है, मुझे नहीं बोलना है। DIRECTING का मतलब क्या होता है निकेत?
दीदी टू गिव डायरेक्शन।
डायरेक्शन। अगले आगे बोलो, बोलते चलो। कितने ELEMENTS होते हैं?
चार,
दीदी फोर।
कौन से फोर?
SUPERVISION, लीडरशिप, मोटिवेशन और कम्युनिकेशन।
वेरी गुड, आगे बढ़िए। हमने आज कौन सा एलिमेंट पढ़ा है अभी? SUPERVISION। What is SUPERVISION? It is done by, it is done by, it is done by supervisor.
Superior,
बोलो, it is done by
supervisor.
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 Supervisor and, uh, क्या क्या काम करने होते हैं सुपरवाइजर को? It act as a link between management and, थोड़ा जल्दी, link between management and
worker.
workers. क्या काम करता है ये, कैसे लिंक की तरह काम करता है बताओ जल्दी।
दीदी ऑर्डर्स मैनेजमेंट से वर्कर को पहुंचाता है और सजेशन वर्कर से मैनेजमेंट को।
वेरी गुड। दूसरा, वर्कर के कॉन्फ्लिक्ट्स को,
सॉल्व करता है।
शाबाश, उनके कम्युनिकेशन गैप को दूर करता है।
कम्युनिकेशन गैप कम करता है।
वेरी गुड। वर्कर को क्या देने का काम करता है? ट्रेनिंग। ट्रेनिंग बोलो जल्दी भाई। वर्कर को क्या देने का काम करता है? ट्रेनिंग। वर्कर को मोटिवेट करता है।
दीदी ट्रेनिंग।
Optimum utilization of resources, act as friend, philosopher and guide. अरे याद हो गए छह के छह? सुनने हैं मुझे।
हाँ जी दीदी।
चलिए सुनाइए आर्या, बोलो बोलो आर्या जल्दी बेटा जी। छह के छह पॉइंट्स। अनिकेत आप बोलो
The act as a link between the management and worker,
आगे।
provide provides training.
वेरी गुड, आगे आगे। हाँ जी, it act as a link between management and worker, number one. Number two, हाँ ये वर्कर के कॉन्फ्लिक्ट्स को सॉल्व करता है।
Reduce conflict.
नंबर थ्री, ये वर्कर्स को मोटिवेट करता है। नंबर फोर, ये वर्कर को ट्रेनिंग देता है। ऐसे बोलो बाबू। Number five, optimum utilization of resources. Number six, it act as a friend, philosopher and guide. यही DIRECTING का सबसे पहला फंक्शन होता है, सबसे पहला एलिमेंट होता है, दैट इज SUPERVISION।
नोट करेंगे इसको। अगला हम पढ़ेंगे मोटिवेशन, थोड़ा सा जल्दी।